हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से लेटेस्ट अपडेट और नई जानकारी के साथ में। मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही हैं, काफ़ी लेटेस्ट अपडेट आ रही हैं शिक्षा विभाग से संबंधित, डीपीआई और जनजाति विभाग से संबंधित। तो दोस्तों शेयर भी करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें, नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे इसलिए बेल आइकन पर प्रेस करना बहुत जरूरी है। दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये संबंधित है शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग एक के जो एक से तीन जुलाई के बीच में सत्यापन हुआ था और जो डीपीआई से रिलेटेड है उसमें काफ़ी संदिग्ध डॉक्यूमेंट्स मिले हैं और ऐसा माना जा रहा है और न्यूज़ में भी ये काफ़ी प्रसारित किया जा रहा है कि 900 यानी कि 900 ऐसे मेरिट होल्डर्स हैं जिनके दस्तावेज संदिग्ध पाए गए हैं, यानी कि उनको वैलिड नहीं माना गया है और जिन्हें कि वेरिफिकेशन से बाहर कर दिया जाएगा। दोस्तों 900 की संख्या बहुत अधिक होती है और इस न्यूज़ को, इस समाचार को प्रमुखता से मुद्दे के रूप में प्रसारित किया है दैनिक भास्कर ने। वह इसी न्यूज़ को बार-बार तोड़ मरोड़ करके दिखाने की कोशिश कर रहा है और हाईलाइट कर रहा है और इस बार जो विज्ञान एवं गणित को हाईलाइट करते हुए इस न्यूज़ के बारे में उसने काफी कुछ लिखा है। तो दोस्तों आइए अधिक बात न करते हुए हम जान लेते हैं कि क्या डिटेल है और किस प्रकार के दस्तावेज हैं, मैटर क्या है, इन सब के बारे में। देखिए दोस्तों, इसमें मैं जो मेन पॉइंट है वो आप लोगों को बता देता हूं कि 1 जुलाई से लेकर के 3 जुलाई तक जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुए थे शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग एक के, उनमें से 900 से ज्यादा मेरिट होल्डर के दस्तावेज संदिग्ध मिले हैं और अब जो भास्कर संवाददाता है उनका कहना है कि इसके कारण भर्ती प्रक्रिया अटक सकती है। आगे इसमें लिखा है कि 2 साल से नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं मेरिट में आए अभ्यर्थी। और दोस्तों स्कूल शिक्षा विभाग इस वर्ष जुलाई से पहले 30,000 शिक्षकों की नियुक्ति का आदेश जारी कर पदस्थापना करने की तैयारी कर रहा था, लेकिन संदिग्ध दस्तावेजों के कारण इसमें और देर लग सकती है। दूसरी तरफ माध्यमिक शिक्षा मंडल हाई स्कूल की परीक्षा 30 अप्रैल और इंटर बोर्ड की परीक्षा 1 मई से कराने जा रहे हैं। यदि शिक्षकों की जल्दी नियुक्ति हो जाती तो क्लासरूम में सब्जेक्ट के विशेषज्ञ टीचर पढ़ाई कराते, जिससे कि छात्रों को लाभ मिल जाता। और दोस्तों ये स-, पता है हमको कि पहले चरण में 15,000 पद भरने के लिए 1 जुलाई 2020 में जो है दस्तावेज सत्यापन का काम चालू किया गया था और महज 3 दिन में करीब 5800 यानी कि 5800 लगभग 50% लोगों का सत्यापन करने के बाद कोरोना का हवाला देकर के इस प्रक्रिया को रोक दिया गया था। तो दोस्तों यहां पर तो भर्ती प्रक्रिया अटकाने की बात ही इस न्यूज के माध्यम से की गई है।
अब दोस्तों थोड़ा सा हम आंकड़ों पे बात करें तो चार लाख ने दी थी परीक्षा और दो लाख हुए थे पास, ठीक है। सत्रह हजार पदों पर लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा की जाना है भर्ती और प्रदेश के आवेदक कर रहे हैं नियुक्ति का इंतजार। पांच हजार आठ सौ लोगों के सत्यापन के बाद कोरोना का हवाला देकर रोक दी थी नियुक्ति, ये हाईलाइट्स दिया हुआ है इस पेपर में। उसके बाद में दोस्तों एक जुलाई 2020 से सत्यापन का कार्यक्रम चालू हो चुका था, किसका? पंद्रह हजार पद, और जो कि संबंधित थे डीपीआई से, यानी कि लोक शिक्षण संचालनालय से। अब दोस्तों इसके संबंध में अधिकारियों तक बात पहुंची और जो भी शिकायतें गई हैं 900 अभ्यर्थियों ने, तो अब उसके संबंध में जो अधिकारी क्या कहते हैं वो भी आप सुन लें। तो दोस्तों इसके संबंध में जिम्मेदार बोलते हैं कि अपात्र आवेदकों को बाहर और पात्र को शामिल करेंगे, ठीक है। शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में करीब 900 लोगों के दस्तावेज सत्यापन को लेकर शिकायतें मिली हैं। हमने पांच लोगों की समिति बनाकर एक एक आवेदक के कागजात का बारीकी से परीक्षण करने के आदेश दिए हैं। यदि इसमें कोई अपात्र होगा तो उसे बाहर किया जाएगा, कोई पात्र सूची में शामिल होने से छूट गया तो उसे शामिल किया जाएगा। ये कहना है एस एस एच रिजवी का, जो कि संयुक्त संचालक हैं लोक शिक्षण संचालनालय के। तो दोस्तों काफी कुछ इस मुद्दे को हाईलाइट किया जा रहा है ये दैनिक भास्कर के द्वारा, और यहाँ पर विज्ञान और गणित को जो मुख्य रूप से हाईलाइट करके बताया गया है। और दोस्तों इसके कई सारे कारण हैं और उसमें से एक मेन कारण है जहां पर सबसे ज्यादा संदिग्धता पाई गई है, वो है इनकी ऑफ कैंपस डिग्री, जो कि यूनिवर्सिटी के बाहर के जो प्राइवेट सेंटर हैं वो इनको डिग्री देते हैं, उसमें काफ़ी कुछ जो है संदिग्धता पाई गई है। तो दोस्तों आगे जो गवर्नमेंट है और जो भी अधिकारी हैं इसमें क्या निर्णय करते हैं, क्या सुधार करते हैं, ये तो आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों भर्ती प्रक्रिया अटकने की बात ये कर रहे हैं तो ये तो बिल्कुल संभव नहीं हो पाएगा। जुलाई में नियुक्ति बिल्कुल निश्चित रूप से हो जाएगी, इसलिए चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि न्यूज़पेपर की जो न्यूज़ होती है वो उतनी ऑथेंटिक नहीं होती। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।